जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, CTET SST की अगर बात करें तो ये 25 गोल्डन क्वेश्चन सामान्य अध्ययन के बार-बार रिपीट होते हैं। तो देखिएगा साथियों, इन प्रश्नों में से कितने प्रश्न आप बिल्कुल करेक्ट कर पाते हैं। बहुत ही तेजी के साथ साथियों यहाँ पर 25 प्रश्न मैं आपको दिखाऊंगा, तुरंत यानी कि फटाफट उसके आंसर बताते जाइए। चीनी यात्री फहान किस गुप्त शासक के शासनकाल में भारत आया था? अगर आपका उत्तर साथियों ऑप्शन नंबर ए है चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में, तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। उसके बाद देखिए, राउरकेला इस्पात कारखाने को किस देश का सहयोग प्राप्त हुआ था? यानी कि जब इसका निर्माण हो रहा था तो किस देश का इसको सहयोग प्राप्त हुआ था? तो जर्मनी का हुआ था। आंसर ए के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट है। पाक जलडमरूमध्य की अगर बात करें या पाक जल संधि की बात करें तो ये किन दो देशों को अलग करती है? आप लोग ध्यान रखेंगे तमिलनाडु को और साथियों किसको अलग कर, देखिए पाक जल संधि की अगर बात करें तो तमिलनाडु और श्रीलंका को अलग करती है। तमिलनाडु की जगह यहां पर क्या आएगा? भारत आएगा और श्रीलंका आएगा, इसलिए राइट आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। भारत में सोना सर्वाधिक किस राज्य में पाया जाता है, यानी कि कहां पर साथियों सोना पाया जाता है? तो कर्नाटक में सबसे ज्यादा सोना पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, गोल्ड। उसके बाद देखिए, भारत में प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? तो यह कहां पर स्थित है साथियों? गुजरात में स्थित है, गुजरात के गांधीनगर में साथियों, ये आपको ध्यान रखना है, जिनका आंसर यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए, थोड़े से अच्छे लेवल का साथियों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि वाद्य यंत्र एक तरफ दे रखे हैं और उनके कलाकार दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए देखिए, अगर शहनाई की यहां पर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है शहनाई से संबंधित बिस्मिल्लाह खान यानी कि बिस्मिल्लाह खान शहनाई वादक हैं। तबले की जब हम बात करते हैं, तबले के अगर बात करें साथियों जाकिर हुसैन है, अल्लाह रखा खां है, लेकिन रविशंकर नहीं है। अब नहीं है तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा गिटार वादक बृजभूषण काबरा हैं और बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया है, इसलिए आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस स्मारक का निर्माण शेरशाह के द्वारा करवाया गया। देखिए अगर दिल्ली की जामा मस्जिद की बात करते हैं तो दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण शेरशाह ने करवाया था। अगर बात करते हैं दिल्ली की किला कोहना नामक मस्जिद, तो इसका निर्माण भी शेरशाह ने करवाया था, ये आपको ध्यान रखना है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है साथियों फिलीपींस के मनीला में इसका मुख्यालय स्थित है। तो जिनका आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए। तो मंदिर हैं, चार प्रश्न बनेंगे एक सिंगल प्रश्न से साथियों, चार प्रश्न बनेंगे। देखिए यहां पर लिखा हुआ है सूर्य मंदिर जो कि कोणार्क में स्थित है, यानी कि ओडिशा में स्थित है। विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक के पट्टकल में स्थित है। लेकिन मीनाक्षी मंदिर की जब हम लोग बात करते हैं तो यह महाराष्ट्र में नहीं बल्कि तमिलनाडु के मदुरै में स्थित है। कौन सा मंदिर? मीनाक्षी मंदिर। इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि ऐरावतेश्वर मंदिर भी तमिलनाडु में ही स्थित है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत शपथ ग्रहण करते हैं? तो शपथ ग्रहण की जब बात आती है राष्ट्रपति की तो अनुच्छेद 60 आपका राइट आंसर हो जाता है और जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। दांतों के डॉक्टर द्वारा कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? देखिए, जो दांतों के डॉक्टर की अगर बात करें तो आपको ध्यान रखना ये भी अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं और जो लोग हजामत बनाते हैं तो वो लोग जिस दर्पण का इस्तेमाल करते हैं वो भी साथियों अवतल दर्पण ही होता है। उसके अलावा अगर देखिए डॉक्टर कोई भी हो, आँख के डॉक्टर हो, नाक के डॉक्टर हो, गले के डॉक्टर हो या कान के डॉक्टर हो, वो अवतल दर्पण का ही हमेशा इस्तेमाल करेंगे। और जो गाड़ी चलाने वाला चालक होता है वो पीछे का दृश्य जो देखता है उसके लिए उत्तल दर्पण का इस्तेमाल। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहां पर दिया था? तो कहां पर दिया था साथियों? सारनाथ में दिया था, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें इनका जन्म कहां पर हुआ था तो लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। हुमायूं के मकबरे की अगर बात करें तो हुमायूं का मकबरा कहां पर स्थित है साथियों? दिल्ली में स्थित है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए पंद्रहवां नंबर का प्रश्न है कि गोपाल कृष्ण गोखले किसके राजनीतिक गुरु थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले की जब बात करते हैं तो ये तो साथियों महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें महात्मा गांधी जी का जन्म कब और कहां पर हुआ था तो गुजरात के पोरबंदर में इनका जन्म हुआ था और 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को इनका जन्म हुआ था। साथियों दो प्रकार के प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं आपसे, मैं आपको बता देता हूं। अगर बात करें गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी, एक प्रश्न पूछा जाता है, तो किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रपिता इनको किसने कहा, तो सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता की उपाधि दी, आप लोग ध्यान रखेंगे। अगर बात करें साथियों महात्मा गांधी जी की हत्या कब की और किसने की, तो 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा इनकी हत्या की गई थी। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताने की कोशिश कीजिए कि सवाना घास के मैदान कहां पर पाए जाते हैं, बताइए। तो सवाना घास के मैदान पूर्वी अफ्रीका में भी, वेनेजुएला में भी, कोलंबिया में भी, इसलिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि गुलाबी क्रांति का संबंध किस उत्पाद से है, या आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए। तो गुलाबी क्रांति की जब हम बात करते हैं तो इसका संबंध तो साथियों झींगा मछली के उत्पादन से है। किससे है? झींगा मछली के उत्पादन से है और प्याज से भी है, इसलिए जिन लोगों का भी आंसर यहां पर जा रहा था ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट है। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है आपसे अगर पूछ लिया जाए एग्जाम में, तो आपका उत्तर क्या होने वाला है? देखिए प्राचीनतम वेद की अगर बात करें तो ऋग्वेद जो है ना ये प्राचीनतम वेद है, लेकिन अगर पूछे सबसे नया वेद कौन सा है तो अथर्ववेद जो है वो सबसे नया वेद है। एक और प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि वेदों के संकलन करता कौन है, तो महर्षि वेदव्यास जो है ना ये वेदों के संकलन करता है। एक और आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि बताइए भारतीय संगीत का जनक किस वेद को कहा जाता है, तो सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। साथियों अगर आप लोग सीटेट की तैयारी कर रहे हैं ना तो इस चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए और ये समझ लीजिए आने वाले समय में साथियों ऐसी वीडियोस आपको दी जाएंगी, ऐसे क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे जो हूबहू आपको अपनी परीक्षा में, सीटेट की परीक्षा में आपको दिखेंगे।
तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए और जैसे ही कोई सीटेट की वीडियो मैं अपलोड करूँ तो तुरंत उसको वॉच कीजिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाइए और उस कंटेंट को लीजिए जो हूबहू आपसे एग्जाम में पूछे जाने वाला है। क्योंकि साथियों सीटेट का जो एनालिसिस किया गया है उसके अकॉर्डिंग मैंने पाया है कि अगर मैं आपको अगर ये समझ लीजिए अगर पंद्रह दिन आपने क्लासेस ले ली ना, पंद्रह क्लासेस ले ली एक सब्जेक्ट की, तो सीटेट में पूरे में से पूरे नंबर आपके कहीं नहीं गए। साथियों आपको ध्यान रखना है। अगर हिंदी की पंद्रह वीडियो बना दी और आपने देख ली तो एक नंबर भी आपका मिस नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको देखते रहना। हाँ, जीके की तो अगर बात नहीं कर सकते पूरे में से पूरे अस्सी परसेंट उसमें आ जाए तो बहुत बेस्ट स्कोर वो कहलाया जाता है। खैर कुल मिला के बीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि भारत का संविधान संविधान सभा के द्वारा कब पारित किया गया, बताइए। देखिए अगर आपसे ये पूछा जाए पारित कब किया गया, तो पारित कब किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित किया गया। लेकिन अगर ये आपसे ये पूछा जाए कि भारत का संविधान कब प्रभावी हुआ, कब प्रभावी हुआ, तो 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुआ। ये बहुत आपसे पूछा जाता है। और जिस दिन संविधान पारित हुआ यानी कि 26 जनवरी को पारित हुआ, तो उसी दिन 26 जनवरी, छब्बीस, सॉरी, 26 नवंबर को पारित हुआ, तो 26 नवंबर को ही संविधान दिवस मनाया जाता है। एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछा जाता है। तो जिनका आंसर कुल मिला के यहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट है। ब्रह्मा समाज की स्थापना साथियों किसके द्वारा की गई? अच्छा, आपसे प्रश्न पूछा जाता है ब्रह्मा समाज को नहीं बल्कि आर्य समाज की अगर बात करें तो आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई। लेकिन ब्रह्मा समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? राजा राममोहन राय के द्वारा की गई, आपको ध्यान रखना है। और कब की गई? तो 1828 में की गई। ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है। चलिए अब उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि नागार्जुन सागर बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है, आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। तो नागार्जुन सागर बांध परियोजना साथियों कृष्णा नदी पर स्थित है। कहां पर? कृष्णा नदी पर स्थित है, जिनका आंसर यहां पर बी है, तो बिल्कुल करेक्ट है। माइक्रोफोन का आविष्कार किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया, बताने की कोशिश कीजिए। तो माइक्रोफोन जो होता है ना साथियों, इसको नॉर्मली नॉर्मल लैंग्वेज में माइक कहा जाता है, एम आई सी माइक कहा जाता है, ठीक है ना। अगर बात करें किसने इसका आविष्कार किया, तो एमिली बर्लिनर का नाम आपको ध्यान रखना है, इन्होंने इसका आविष्कार किया, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। राज्यसभा का सभापति कौन होते हैं, आपसे पूछा जा रहा है। देखिए राज्यसभा के जो सभापति होते हैं ना, वो असल में उपराष्ट्रपति होते हैं, यानी कि उपराष्ट्रपति जो होते हैं, उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होते हैं। इस प्रकार जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी सी के साथ, सी कह लो या बी कह लो, कुल मिलाकर ऑप्शन उपराष्ट्रपति इसका आंसर। अगर एक प्रश्न आपसे और पूछा जाता है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, तो छह साल का इनका कार्यकाल होता है, ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि धूप के चश्मे की पावर कितनी होती है बताइए। तो धूप की चश्मे की अगर पावर की बात करें तो साथियों आपको ध्यान रखना है कितनी होती है धूप के चश्मे की पावर। तो मैं आपको बता देता हूं, जीरो डायोप्टर जो होती है ना, ये धूप के चश्मे की पावर होती है, इसलिए आंसर तो यहाँ पर करेक्ट कोई सा है नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं, जीरो डायोप्टर आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए, तो इसलिए आंसर आपका कुल मिला के क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ई जाएगा। ऑप्शन नंबर ई करके या कुछ करके जीरो डायोप्टर आप लोग ध्यान रखेंगे, धूप के चश्मे की पावर होती है। ठीक है साथियों, तो ये क्लास आपको कैसी लगी एक बार आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताने की कोशिश करेंगे क्लास आपको कैसी लगी। उसके अलावा साथियों अभी तक ctetexam के लिए चार क्लासेस आपकी तैयार की जा चुकी हैं, जिसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। ठीक है, वहां से जाकर वो सारी क्लासेस आप लोग वॉच कर सकते हो। दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट की हैं, डबल स्पीड में क्लास को देखना, बहुत तेजी के साथ साथियों वो सभी क्लासेस का आप सफाया कर देना और अपने ctetexam को क्रैक कर डालना। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।